हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू मैं चैनल यह दिखिए बहुत ही प्यारा सा कैप यह आप हमें यह बना के दिखाएंगे बहुत ही आसान बनाना है इसको देखिए कैसे बनेगा यह यह एक साल से कम छोटे बच्चो का न्यूबॉर्ण बीबी के लिए आप इसको बना सकते हैं इसमें 6-8 मिने के बच्चो को आराम से आजाएगा यह देखिए आपको यह कैप बना के दिखाते हैं देखे कैसे बनेगा यह देखे फिन समयाँ पर दो तरह के हमने यह पट्टी बनाई हुए यह न्यू बॉर्ण बेबी के नाप का लेके इसको आप 6 महिने तक बच्चे यह पहन सकते हैं इसका नाप भी बता रहे हैं हम भी आपको और यह नाप जो है यह एक साल से उपर के बच्चे दो तीन साल तक के बच्चे यह पहन सकेंगे दिखे इसमें हमारे यहां पर यह दस फंदा है यहां पर उसके बाद हमने यह यहां तक यह भुना है उसके बाद हमने यह बारहाना शुरू किया और यह घटा है इसके बाद फिर से यह दस फंदा इतना यह भुना हुआ है इसको हम दिखे आपको गिन के दिखाते हैं यह एक दो तीन, चार पाँच छे यह तक यह बुना हुआ है छे धारिया यान् Sutini कि 12 सला यहां पर यह बुनी हुए है इसके बाद यहां पर 12 और 12 यह 24 सलाई है और हुमने यहां से यहां से यहां तक बुना हुआ है यह देख्रेंगे एक दो तीन, चार पांच छे-7, 8, 9, 10.. ग्यारा बारा ऐसे यहां से यह देखें यहां से बढ़ना यहां बंद हुआ है यहां से बढ़ना यह शुरू हुआ है बीच में यह 12 सला यहां यहां पर यह 24 सला यह बिना हुआ है उल्टा उल्टा बुने हैं हमने यह देखें इसमें जो है इस वाले में हमने यह 15 फंदे लि तो यहां पर हमने 10 फंदे बढ़ाए हुए यहां तक इसके बाद से घटाना शुरू किया है अभी हम आपको यह कैसे बना है यह बना कर दिखाएंगे यह देखे फ्रेंड्स हम यह 10 फंदे वाले हम इसमें बनाएंगे 15 फंदा है तो आपको 15 फंदे बढ़ाने हैं यह 10 फंदा वाले हम आपको यह बना के दिखाते हैं देखें यहां चे हम यह आठ यह से छे सलाही हमें नहीं पुर्ना हुआ है यहां पर यह छे धारियां इसको ह कम ढूर्ण कि दिखा रहे हैं गुण कि देखे कैसे बनाना है यां से यह एक फंद नम्न यह बढ़ना है यह यह हैं से नीचे पहनदे से यह से लेंगे सो ईसको एक फंद आई आई यह बढ़ गाई उसके बाद इस पूरी छलाई हम इस तरह के साम बुल लेंगे इस देखें बैक साइड से इधर से हमने पूरी सलाई हमने उल्टा बुलना है इस फंदे को हम पलट लेंगे यहां पर हमारा यह चेन आना चाहिए इसलिए हम इसको ऐसे करके पलट लेंगे अब फिर से पूरी सलाई बीना बढ़ाए हुए एक बार बढ़ाना है हमें एक फंदा और एक बार नहीं बढ़ाना है एक ही तरफ हमने यह फंदे बढ़ाने है एक फंदा करके ऐसे करके हम बढ़ाएंगे यह देखे, अब फिरसे हमने इधर अब यह एक फंदा फिर से बढ़ाना है करेंगे wireजंग लमने अफिर से बढ़ाना हुआ यह ध्यान रखना होगा करेंगे करेंग मेरे और फंदा भढ़ा आज दो फिर फंदा उन कम भनेशना हुआ हम इ भड़ा लेर Us कि इसी तरीके से हमें हर बार बढ़ाना है यह देखेữa कि 20 फंदे हमारे हों गया गय और यह अइसे करके हमने 10 फंदे और बढ़ाने बढ़ा लेना है इसका मतलब यहाँ पर 20 फंदे हो जाए यह 20 फंद हम बुन के आपको दिखाते हैं यह देखे फ्रैंस यहाँ पर यह 17 फंदे यह हो गए हैं तीन फंदे और बढ़ाने हैं, इसको हम ऐसे बढ़ाते जाएंगे, यहां से एक तरफ से हमारे यह बढ़ता जा रहा है, यह दिखे ऐसे करके हम यह बढ़ा लेना इसमें फंदा, इसके बाद फिर सी यह से लाई पूरी हम उल्टी बुन लेंगे, यह 18 फंदा हो गया है, यहां पर यह बुन लेंगे पूरा, बैक साइट से हमने पूरा ऐसे उल्टा बुन लेना है, बिना बढ़ाए हुए, यह दिखे फ्रेंट, इसमें यह 20 फंदे हो गया है, यहां से यहां तक, यहां पर यह यहां तक, यह बुन गया है, यहां तक, इसके इसके बाद देखे कैसे बनाना है, इस बार हमने बढ़ाना है, इस बार हमने बढ़ाना नहीं है, इसके बार हमने बढ़ाना नहीं है, इसके बार हमने यह बढ़ाना नहीं है, इसके बार हमने बढ़ाना नहीं है, इसके बार हमने बढ़ाना नहीं है, इसके बार हमने बढ़ा कि और यह 15 फंदे का है यह दिख्ये यह यह पर यह चीजी हमने ही 15 फंदे रखे हुए यह तक यह हम नी 15 फंदे बढह आये हैं यह एक साल कैंद से अंदर की बच्चों के लिए छोटे बच्चों के लिए지는 हम आपको यह पना जीर्फा के दिखा रहgencyं है है आपका जीतना बदल बच्चा हो अतना बड़ाा सकती है इस राई को हम रही यह पूरा पुर्टा बनना है विन बढ़ा आई हुए ति देखे ऐसे करके अब बैक साइट से भी हमने पूरा उल्टा बुल लेना है यह दिखें बैक साइट से हमने इस फंदे को पलटके पूरी सलाई हमने यह उल्टा बुन लेना है, ऐसे करके यह पूरा बुन लेंगे, इसको पूरा बुन के आप दिखाते हैं, यह दिखे फ्रेंट्स हमने यहां तक यह बुन लिया है, अब इसके बाद से अब देखे क्या करना है, दो सलाई हमने बिना बुने हुए यहां पर कुल यह फंदा पलट के। अब हमने इस BARD हमने हरबार अब फंदे में घटाना है धागा कर लेंगे अभी अभी तक ऐखो को हम बढ़ा रहे थे अब हमारा दू फंदा यहांसे अब घटाना है यह दिए है ऐसी करके यहां बम घटाते जाएंगे एक फंदा वस घटाएंगे जिश कettuर तरप से बढ़ा रहे थे अपर तरफ से अमने घटाना है अब यह पूरी सलाओं हमने ल्टी-बूलने नी ह बहुत आसान है पट्टी बनाना उसके बाद देखे कैप कैसे बनेगा आपको बताते हैं यह देखे यहां से घटना शुरू हो गया है अब हर सलाई में हमने घटाना है यह देखे फ्रेंस बैक साइट से हम बुलके फिर से सामने तरफ आ गया है कि अभी आपर हमने एक फंदा घटाये अभी दूशेयरा फंदा घटाएंगे हर सलाय मे में हमें फंद्रे घटाने ही जब तक हमारा यहां पर दस फंदा नब बच जाएं इसरे कि इसी तरीकि सामें हर सलाई में घटाती जेना है वैक सा इट से पूरा सलाय उलटा पील sellers है की घटाते जाएंगे कि दिखें यहाँ पर अमने ही घटाकर 100 पर 2-500 बेना बढ़ाएं में फिर से हम नहीं यहां पर 12 चुछक्कित बारा सलाई यहां पर यह उल्टा उल्टा बूलने ना है इसके बाद हम यहां पर यह फंदे बंद कर देंगे अब हमको इसमें बुना बना बना के दिखाते हैं यह देखिए फंदे यहां पर बंद कर लिये हैं इसके बाद सब हमने यहां पर यह फंदे उठाने हैं तो अगर सलाई से तो उठी जाएगा लेकिन प्रोश्या है तो उसे और आसानी से उठ जाएगा हमारी फंदे देखिए इसको ऐसे करके यहां से हम उठाते जाएंगे यह देखिए ऐसे करके हर फंदे में यह देखिए हर फंदे में ऐसे करके हमें यह फंदे उठाने है ऐसा उठाने के ऐसे करके फंदे इसी तरीके से हमने ये पूरा सलाई में ये पूरा फंदा ये उठा लेना है ये दिखाते हैं ये दिखे फेंट हम ये फंदे उठा के कुरोशी से हमने ये सलाई में कर लिया है ये दिखे पूरा फंदा हमारा ये उठा गया है इसके बाद से इधर हमने बैक साइड से इधर से बैक साइड से हमने ये पूरी सलाई उल्टी बुननी है यह पुरा हमारा 70 फंदा उठा है, यह दé Talking आशे जिए चोटे बचे का जीरो सैट से अच्छे मैने तक के बचे का है, तो इसमीं 70 फंदे उठें, जितना भी फंदा आपका एक फंदा मैं ऐसे उठ जाएं, यह से उठा ले나 है इसके बाद यह यह पूरा उल्ठी सलाई इस प बूनियाना है अब यहाँ से हमारा इनक है अब यहां से हमारा यह 17 है अब यहां पर कम 25 से 30 सलाओं बूननी है सिधा उल्टा बून्द速 मॡ्स्बूनते जाना है इसाथ है इसमें दो या कोई भी कलर लगा सकती है लेकिन हमने एक ही कलर से बनाया हुआ है इस तरह के कैप में बच्चों का कान बहुत अच्छी तरीके से ढग जाता है यह देखे और इसके बाद उपर यह ऐसी करके प्लेन ही बुनना है हमने बहुत ही असान है यह कैप बनाना इसको ऐसे बुन के आपको दिखाते हैं यह देखे ऐसे यह दो सलाईया हो गई है इसके बाद और बुनना है तीन सलाईया दिखे एक दो तीन हुआ है इसके बाद और बुन के आपको दिखाते हैं यह देखे फ्रेंस हमने यह यहां से यह पूरा सीधा सीधा बुनते हुए य चौँके को देखे की पुन चाफ सब्सक्राइब बाद से इसमंगते अब गले कर सों शक्राइब ये दिखे पहला फंदा मैंसे उभ्तार लेंगे इसके बाद हमने यहां से एक, दो, तीन, चार, पांच, यह दिखे छे फंदा हमने बुन लिया अब हम यहां से हम यह घटाएंगे दो फंदे एक साथ बुनेंगे ये देखे ऐसे करके ये बुन लिया हमने यहाँ पर अभी दो फंदा इधर से बुन लेंगे ये दो फंदा इधर का टाला लेना है ये देखे यहाँ पर ये चार फंदे का दो फंदा बन गया यहाँ पर दो फंदा गट गया इसके बाद से हमने यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, ये देखे, बारा फंदे, हमने यहां बुनने हैं, ये घटाने के बाद हमने ये देखे, ये बारा फंदे हमने ये बुन लिया, इसके बाद से फिर सब हम घटाएंगे यहां पर, ये देखे, ऐसे करके, ये देखे, दो फंदा हम ऐसे करके ये बुनेंगे, ऐसे, फिर ये दो फंदा हमने फिर इधर से बुनने ना है, यहां पर दो दो फंदे यहां घट गए, फिर से हमने बारा फंदा बुनना है, ये दे तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, यह देखें, बारा फंदा बुन गया, इसमें बीच में हमने बारा बारा फंदे यहाँ पर रखने हैं, दो घटाने के पाद यहाँ बारा, यहाँ दो घटाने के पाद यहाँ बारा रखा है, यहाँ पर हमने यह छे complete करके आपको दिखाते हैं अप फिर से में फिर से घटा ना है 12 पंदा बुनने के बाद में फिर से चार पंदे का दो फंदा करना है अभी जैसे हमने घटाया तब ऐसे घटा लीजिए यह देखिए हमने यह एंड तक घटा ले यहां पर दो फंदा घटा है बाकी तर बच्छे उपंदों को हमने बुन लिया है उसके बाद बैक साइट से हमने पूरी सलाई उल्टी ही बुनने है बैक साइट से हमने पूरा कुछ घटाना बढ़ाना पूरी सलाई फिर सामने तरफ से आएंगे बुन घटाने के जगे पर फिर सामने घटाना है यह पूरी सलाई हम उल्टा बुनेंगे यह देखे फैंस हम बैक साइट से बुन के सामने तरफ आ गए है अब यह देखिए जो दो फंदे थे हमारे घटे वे फंदे थे इनको फि इसे करके यह दो फंदा यह घट गया फिर इसको दो फंदे को फिर से हमने घटा लेना है यह देखे ऐसे घटते जाएगा फिर बीच वाले फंदे को हमने बुन लेना है यह देखे इस बर यह दस फंदा बचा हमारा बीच में अब यहाँ पर यह देखे घटा वा फंदा यह जो है यह घटा हुआ फंदा है अब फिर से इसको यहां से घटाएंगे ऐसे अईसे करके यह घटा के हम आपको और दिखाते हैं इधर यहां 10 फंदा बचा फिर यह चार फंदा गटा ना है यह क्या प्यान भोड़क है बैक शाइड में भी में फंदा बच रहे हैं इन वही सब mobile दिखाते हैं झाल झाल झाल